हेलो एवरिवान आएम रिद्रोन यह वाचिंग स्काइज दलिविट्स आज के वीडियो में बेसिकलिए हम लोग डिसकुस करेंगे एक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक आज बेसिकलिए हम लोग डिसकुस करेंगे टॉप टेन मीडियम जो कॉलेजिस इस आप लोग मिल सकता है पहले मैंने जो वीडियो पोस्ट किया तो वहाँ पर डिसकुस किया था टॉप टेन कॉलेजिस फॉम डेबली जेह जहां पर बहुत सारा कॉलेज ता जादुपूर था आई-एम था कर्लियांग गवर्मेंट इंजिरियरिंग कॉलेज था चल पाए गुड़ी था तो आज जो वीडियो है इसमें बेसिकलिए वह जो टेन कॉलेजिस मैंने डिसकुस किया था उसके अलावा और भी जो टेन कॉलेजिस अच्छे कॉलेजिस है उसके बारे में आज वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे मतलब अगर आपका रैंक उतना भी अच्छा नाया है तो भी आपको एक बहुत ही अच्छा कॉलेज मिल सकता है तो अगर आपने डिया था और आप काउंसिलिंग में बैठा चाते हैं ये वीडियो कान तक जरूर देखना मेरे चैनल प जाई 2020 एक्छली मैंने 1-10 पहने डिसकस किया था तो इस वीडियो में डिसकस करूँगा टॉप 20 कॉलेज से टॉप 11 कॉलेज तक मतलब 20 रैंग से 11 रैंग तक कॉलेज का डिसकसन इस वीडियो में हम लोग करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं नंबर 20 में जो कॉलेज टोटल सब से हाइस जो जाते है वो कैलकुलेट किया है तो कट अब यहां पर 8K से 80K तक चला जाता है प्लेजमेंट यहां का 60% हो जाता है फीज लगता है 95,000 रुपीज पर ये अप्रॉक्स तो यह हो गया नंबर 20 कॉलेज नंबर 19 में जो है नंबर 19 में है BC Roy Engineering College इसका आप कट अब देख सकते है 7K से 76K तक जाता है प्लेजमेंट इसका जाता है 68% और फीज इसका लगता है 1,600,000 रुपीज पर ये अप्रॉक्स तो यह हो गया नंबर 19 अब चलिए नंबर 18 में चलते है नंबर 18 में है असान सोल एंजिनियरिंग कॉलेज इसका आप कट अप देख स जाता है फीज इसका देख से थोड़ा हाई है in compared to those two colleges फीज इसका लगता है 1,200,000 रुपीज पर ये अप्रॉक्स अब चलिए नंबर 17 में चलते है नंबर 17 में है University of Engineering and Management UEM कोलकाता इसका cut of up देख सकते है 5K से 78K तक जाता है placement इसका जाता है 75% क्योंकि ये IEM UEM ग्रूप का ब्रांच है and fees इसका थोड़ा ज्यादा लगता है थोड़ा नहीं in compared to other colleges सबसे ज्यादा लगता है UEM का 1,40,000 रुपीज लगता है पर ये अप्रॉक्स अब चलिए नंबर 16 में चलते हैं नंबर 16 में है Future Institute of Engineering and Management ये भी है बहुत ये अच्छा college कट अब आप इसका देख सकते है 5K से 78K तक चला जाता है placement इसका 75% होता है जो की UEM से बिलकुल सेमी है and fees इसका UEM से कम लगता है 1,00,000 रुपीज लगता है पर ये नंबर 15 college में जो है नंबर 15 में है Narula Institute of Technology जिसका cut-off आप देख सकते है 4K से 74K तक चला जाता है placement इसका देख सकते है 73% placement इसका हो जाता है फीज इसका 1,00,000 रुपीज लगता है पर ये एप्रोक्स तो ये भी एक बहुत अच्छा college है नंबर 14 में चलता है नंबर 14 में है Bengal Institute of Technology जिसका cut-off जाता है 9K से 72K तक and placement इसका जाता है 76% मतलब बहुत ही अच्छा placement हो जाता है फीज इसका देख सकते है 90,000 रुपीज लगता है पर येर अब जलें नंबर 13 में चलते है नंबर 13 में है अब देख सकते है RCC Institute of Information Technology इसका cut-off आप देख सकते है बहुत ही जल्दी घतम होता है in compared to other जो colleges मैंने डिसकस गया इसका cut-off जाता है 5K से 30K तक placement इसका देख सकते है थोड़ा कम जाता है पता है मुझे इसका placement जाता है 67% and fees भी इसका बाकी colleges से आप बोल सकते है कमी लगता है 92,000 रुपीज लगता है पर year अब चलिए number 12 में चलते है number 12 है Academy of Technology जो है आदिस उप्तोग्राम में हुगली में इसका cut-off आप देख सकते है 4K से 65K तक चला जाता है placement इसका आप देख सकते है 77% इसका placement हो जाता है फीज इसका देख सकते है 95,000 रुपीज लगता है पर year सबसे अच्छा क्या है इस college के मैंने आल्लीडे आपको बोला है इसका campus जो है बहुत ही सुन्दर है तो एक बहुत ही अच्छा college है आप चाहाए तो इस college में भी admission ले सकते है अब चलिए number 11 में चलते है number 11 में है St. Thomas college of engineering and technology इसका कटों आप देख सकते है 4K से 30K तक जाता है बहुत जल्दी खतम होता है बोल सकते है placement इसका 75% हो जाता है and fees भी other colleges से बहुत ही कम लगता है 87,000 रुपीज लगता है per year approach तो आप देख सकते हैं मैंने आप लोगों के सामने discuss कर दिया top 20 college से top 11 college तक मतलब आपको 1 से 10 तो पता है अगर नहीं पता है तो उपर देखे आईटे बार है वो वीडियो जाके जरूर देख लेना वहाँ पर मैंने WBJ से आपको top 10 क्या college मिल सकता है दिसकस किया है उस top 10 के बाद आपको 20 से 11 तक मैंने बोल दिया मतलब top 20 college WBJ का वो मैंने discuss आप लोगों के सामने कर दिया तो वीडियो कैसा लागा नीचे comment करके मस बतना वीडियो अच्छे लगे तक कर दिना like और अगर मेरे चैनल पर नहें तो मेरे चैनल को subscribe मस्ट कर लेना क्योंकि ऐसे ही बहुत interesting वीडियो इस चैनल में आपको मिलते रहेंगे तो चलिए आज के लिए इतना ही बहुत जल्दी नहीं वीडियो के साथ फिर से आप लोगों समुला कत होगी तब तक के लिए बावाई